Friends, myself Manisha, welcome to MLT Education Point. आज का हमारा टॉपिक है immunity. Immunity क्या होती है? तो immunity की डेफिनेशन है ability of host to fight against micro organism और फॉरेन सब्सटेंस। यानी कि कुछ ऐसे बैक्टीरिया या माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है इन्वॉल्वमेंट में बहुत सारे होते हैं, वो अगर अपने अंदर आ जाते हैं, स्किन के थ्रू आ सकते हैं, माउथ के कुछ खाने के थ्रू आ सकते हैं, कुछ भी खाने पीने में, तो उनसे क्या है हमें बहुत सारी बीमारियां हो सकती हैं। तो उससे बचाने के लिए जो हमारी सेल्स जो होती है वो immunity बनाती है, जिससे कि हम उस बैक्टीरिया के अगेंस्ट या माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अगेंस्ट जो है वो क्या करते हैं, रेजिस्टेंस उत्पन्न करते हैं और उनसे फाइट कर सकते हैं। तो क्या होती है, यानी कि होस्ट की इतनी एबिलिटी हो जाती है कि वो फाइट अगेंस्ट माइक्रो ऑर्गेनिज्म, यानी कि उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म से क्या कर सकता है, फाइट कर सकता है, या फिर कोई फॉरेन सब्सटेंस, ठीक है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म फॉरेन सब्सटेंस में बैक्टीरिया हो गया, वायरस हो गया, कोई भी अदर पार्टिकल्स हो गया, ठीक है। तो ये immunity जो होती है हमारी दो टाइप्स की होती है, इन्नेट जिसे नेटिव immunity भी कहते हैं और एक्वायर्ड जिसे एडेप्टिव immunity भी कहते हैं। तो innate immunity और एक्वायर्ड immunity क्या होती है? इन्नेट को हम क्या कहते हैं, इनबोर्न भी कहते हैं, ठीक है। इन्नेट, इनेटिव, इनबोर्न, ये सब एक ही वर्ड है, ठीक है। तो immunity दो टाइप्स की होती है, एक्वायर्ड और इन्नेट। अब इन्नेट और एक्वायर्ड में एक्वायर्ड immunity जो होती है वो भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की होती है, जिसमें एक्टिव होती है, पैसिव होती है। अब एक्टिव immunity जो होती है वो भी नेचुरल और आर्टिफिशियल होती है, जो पैसिव immunity होती है ये भी नेचुरल और आर्टिफिशियल टाइप्स की होती है। अब नाम से समझ में आ रहा है इनबोर्न, बोर्न मतलब यानी कि जन्म से, ठीक है, इन मतलब कि, कि जन्म से ही आपके अंदर है, इन मतलब के अंदर, ठीक है। तो ऐसी immunity जो कि आपको जन्म से ही मिलती है, जब आपका जन्म होता है तभी आपके अंदर ये immunity बन जाती है। तो छोटे बच्चे होते हैं उनको कौन बचाता है बीमारियों से, तो ये immunity बचाती है, जैसे innate immunity या फिर इनबोर्न या फिर नेटिव immunity कहते हैं। अब एक्वायर्ड, एक्वायर्ड नाम से समझ में आ रहा है कि प्राप्त करना, यानी कि इन लाइफ आप प्राप्त करते हो जब आपको कोई बीमारी होती है, जैसे कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म, कोई बैक्टीरिया आपके अंदर आया है, तो उसको किल करने के लिए हमारी बॉडी ने उसके अगेंस्ट क्या बनाई है, immunity बनाई है। तो वो immunity जो होती है आपको इन लाइफ में प्राप्त हुई है, यानी कि आपको आपके जीवन में कोई ऐसा बैक्टीरिया, वायरस, कोई बीमारी आपको हुई है और उसके अगेंस्ट immunity बन के उससे फाइट किया है उसने, तो ये इन लाइफ आपको, इन लाइफ आपको मिली है। और इनबोर्न जो है वो पहले से मिली हुई होती है आपको, जन्म से ही आपको प्राप्त होती है। जब भी कोई बैक्टीरिया, वायरस या फंगाई जो भी है आपके अंदर इंटर करता है, अदर फॉरेन पार्टिकल्स, तो ये immunity पहले से बनी हुई होती है और उसके अगेंस्ट रिएक्शन करती है। क्लियर है? अब हम innate immunity के बारे में डिटेल में बात करते हैं, इनबोर्न immunity जिसे कहते हैं। अब हम बात करते हैं innate immunity के बारे में। तो इन्नेट का मतलब क्या होता है ये मैंने आपको बता ही दिया है।
ठीक है, इनेट यानी कि इनबॉर्न, यानी कि आपको जन्म से ही मिली हुई है। तो इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। Innate immunity is the inborn resistance against infection that individual possess right from birth, यानी कि इंडिविजुअल इसको बर्थ से प्राप्त करता है, जन्म से ही आपके पास ये immunity पहले से होती है। ठीक है, तो इनबॉर्न रेजिस्टेंस होता है। उसके बाद में इसकी प्रॉपर्टीज़ की बात करें Innate immunity की, तो एक्ट इन मिनट, यानी कि ये immunity जो होती है इन मिनट में एक्ट करती है, जबकि एक्वायर्ड immunity जो है उसको बनने में कई दिन लग जाते हैं या वीक भी लग जाता है, सप्ताह भी लग जाता है। बट ये immunity जो है जैसे ही कोई बैक्टीरिया माइक्रो ऑर्गेनिज्म आपकी बॉडी के अंदर इंटर हुआ है, बाई स्किन के द्वारा हो सकता है, कोई भी आपने ऐसी चीज़ खा ली है जिसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है, ठीक है, तो जैसे ही वो आपकी बॉडी के अंदर इंटर हुआ तो हमारी बॉडी की सेल्स जो है उसको पहचानने लगेगी और उसको किल करने लगेगी इन मिनट में। ठीक है, उसके बाद में आता है first line of host defence. First line of host defence मतलब कि ये ऐसी immunity है जो सबसे पहले फर्स्ट लाइन यानी कि सबसे पहले उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अगेंस्ट immunity बनाती है, यानी कि उसके अगेंस्ट क्या करती है, फाइट करती है। तो ये क्या हो गई, फर्स्ट लाइन हो गई। सबसे पहले बैक्टीरिया जैसे कि एक्वायर्ड immunity है तो उसको बनने में थोड़ा समय लगेगा, और जब तक वो immunity बनेगी इतने में तो क्या करेगा वो बैक्टीरिया की ग्रोथ जो होती है वो मल्टीप्लिकेशन ज़्यादा होने लग जाएगा और बीमारी हो सकती है। तो इसीलिए ये Innate immunity जो है जो कि हमें बर्थ से मिली हुई है, तो ये क्या करेगी, उसके अगेंस्ट क्या करेगी, रिएक्शन करेगी और उस बैक्टीरिया को किल करेगी। ठीक है, उसके बाद में पर present even before first entry of micro organism, यानी कि ये immunity आपके अंदर पहले से प्रेजेंट है, पहले से मतलब कि कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म आपके अंदर प्रेजेंट हो या ना हो, ये immunity आपके अंदर होती है पहले से। जबकि एक्वायर्ड immunity जो है, जब कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म आपके बॉडी के अंदर इंटर करता है तब जाके वो एक्वायर्ड immunity उसके अगेंस्ट बनती है, बल्कि Innate immunity जो है वो पहले से आपके अंदर प्रेजेंट होती है। क्लियर है। थर्ड है non specific. Non specific means ये Innate immunity जो है किसी पर्टिकुलर बैक्टीरिया के लिए, पर्टिकुलर माइक्रो ऑर्गेनिज्म के लिए स्पेसिफिक नहीं होती है। जैसे कि मान लो साल्मोनेला बैक्टीरिया है, ठीक है, या कोई भी पर्टिकुलर वायरस हो गया, जैसे कोरोना वायरस हो गया, तो ये Innate immunity जो है उसके लिए स्पेसिफिक नहीं होती है, ये वही रिएक्शन करती है जो साल्मोनेला के लिए भी सेम रिएक्शन करेगी, कोरोना के लिए भी सेम रिएक्शन करेगी। ठीक है, तो दोनों के लिए इसकी immunity जो है लड़ने की जो क्षमता है, एबिलिटी है, दोनों के लिए जो सेल्स लड़ रही है वो सारी सेम होगी। इसके लिए जैसे साल्मोनेला के लिए कोई स्पेसिफिक immunity नहीं बनेगी। ये स्पेसिफिक immunity जो है वो किसके लिए होती है, एक्वायर्ड immunity के लिए। क्लियर है। फोर्थ है they have no memory. No memory means यानी कि जब भी कोई बैक्टीरिया, जैसे कि आपको अभी बुखार आ गया था, कोरोना हो गया है, ठीक है, तो कोरोना होने के बाद में ये Innate immunity ने अगर आपके उसके अगेंस्ट जो है वो रिएक्शन करी है, उसके अगेंस्ट फाइट करी है उस कोविड कोरोना के अगेंस्ट, तो इसने क्या किया, यानी कि उससे लड़ लिया, उसको मार भी दिया, किल भी कर दिया। अब सेकेंड बार जब फिर से वो कोरोना का वायरस आपकी बॉडी के अंदर इंटर होगा तो ये Innate immunity ने जो फर्स्ट में जो रिएक्शन दी है, सेकेंड बार भी वो उसी तरीके से उससे लड़ेगा। ठीक है, फर्स्ट बार में जो सेल है जैसे न्यूट्रोफिल वगैरह सारी सेल जो है वो उसके अगेंस्ट जो है उसको मारने की कोशिश करेगी, तो सेकेंड टाइम में भी जैसी प्रोसेस या फर्स्ट टाइम कर रहा है, फर्स्ट टाइम जिस तरीके से उस बैक्टीरिया को या उस ऑर्गेनिज्म को या वायरस को किल कर रहा है, सेकेंड टाइम भी जब वो बैक्टीरिया आपके अंदर इंटर होगा तो इसकी रिएक्शन जो है वो सेम ही होगी। नो मेमोरी, यानी कि इसके पास कोई मेमोरी नहीं है कि इसके अंदर मतलब ये पहले से इसने immunity बना ली है कि मान लो जैसे कोई भी पर्टिकुलर बैक्टीरिया हो गया तो वो बैक्टीरिया आपकी बॉडी के अंदर इंटर हुआ है, Innate immunity ने इसकी रिएक्शन करी और उसको किल कर दिया है, तो अब इसके अंदर ये immunity बन के रही नहीं है। जब सेकंड टाइम वापस से वही बैक्टीरिया अगर आया, साल्मोनेला का मान लो, साल्मोनेला का बैक्टीरिया अगर वापस आया है तो क्या करेगा ये Innate immunity ने फर्स्ट टाइम जैसे रिएक्शन करी है सेकंड टाइम भी वैसे ही करेगा। क्लियर है? आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं role of barrier in innate immunity. Role of barrier यानी कि जिस तरीके से जैसे चोर चोर तिजोरी तक पहुंचने से पहले उसे सबसे पहले तो मेन गेट पार करना होगा, फिर सेकंड टाइम एक और गेट होगा, घर में तीन चार गेट तो होते ही हैं, ठीक है, तो वो गेट पार करना होगा, फिर जिस रूम में तिजोरी है उसे उस रूम के ताले को भी तोड़ना होगा, फिर तब जाके वो तिजोरी तक पहुंचेगा और तिजोरी तक पहुंचने से पहले उसे तिजोरी का ताला भी तोड़ना पड़ेगा। इसी प्रकार बैक्टीरिया को हमारी बॉडी में इंटर होने से पहले बहुत सारे बैरियर जो है वो पार करने होते हैं। तो फर्स्ट बैरियर होता है हमारा एनाटॉमिकल एंड फिजिकल बैरियर, ठीक है, एनाटॉमिकल और फिजिकल बैरियर। इसमें क्या क्या आता है हमारा फर्स्ट है स्किन बैरियर। स्किन यानी कि ये जो हमारी स्किन है, skin is the largest organ of human body, ठीक है, तो स्किन जो है हमें बैक्टीरिया से किसी भी माइक्रोब्स से बचाती है इंटर होने से पहले। तो skin prevent entry of microbes, यानी कि जब भी कोई बैक्टीरिया वायरस इन्वायरमेंट में बहुत सारे बैक्टीरिया घूमते रहते हैं तो वो अगर ऐसे ही स्किन उसको अंदर जाने हो जाने देती तो आपको बहुत सारी बीमारियाँ हो सकती थी। तो ये स्किन क्या करती है, उस माइक्रोब्स को हमारी बॉडी के अंदर इंटर होने से बचाती है, ठीक है। उसके बाद produce sebum containing anti microbial peptides and fatty fatty acid. ये जो ऑयली ऑयली सिक्रेशन हमारे स्किन पे होता है, स्किन आपको ऑयली ऑयली दिखती होगी, तो ये सेबेशियस ग्लैंड जो होती है वो सेबम सिक्रीट करती है, जिसमें कि क्या प्रेजेंट होता है, एंटी माइक्रोबियल पेप्टाइड और फैटी एसिड प्रेजेंट होते हैं, जो कि फाइट करते हैं उस माइक्रोब्स को और उसको हमारे स्किन के अंदर इंटर होने से बचाते हैं। क्लियर है? अगर जैसे कि आपको कोई चोट लग गई है तो चोट लग गई आपको तो वो माइक्रोब्स जो है वो फर्स्ट आके ना आपके उस ब्लड से क्या हो जाएगा, टच हो जाएगा, वो माइक्रोब्स बैक्टीरिया जो है वो आपके बॉडी के अंदर इंटर कर जाएगा। तो उसने फर्स्ट बैरियर वो आपका पार कर लेगा, क्योंकि स्किन बैरियर ये आपको बचा रहा था उस माइक्रोब से, पर वो ही जगह ही आपको चोट लग गई है, कट गया है, तो वो डायरेक्ट उसका इंटरेक्शन किससे हुआ है, ब्लड से, तो वो क्या है उसने स्किन बैरियर पार किया, वो ब्लड में पहुंच गया है, ठीक है। उसके बाद में ये हमारा स्किन बैरियर। सेकंड है हमारा म्यूकस, ठीक है, ये भी हमारे एनाटॉमिकल और फिजिकल बैरियर में आता है। Mucus prevent entry of microbes by producing mucus which entraps microbes, यानी कि ये जो म्यूकस है हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के यहाँ पे, ठीक है, तो हम जैसे ही खाना खाते हैं तो म्यूकस अंदर जाता है तो हम क्या करते हैं, बहुत सारे आ, मतलब जैसे खाना खाते हैं, पानी पीते हैं, तो उसके साथ में बहुत सारे बैक्टीरिया कभी-कभी या बैक्टीरिया छोटे-छोटे से दिखते नहीं हैं और वो खाने में आ जाते हैं या फिर पीने में आ जाते हैं। तो ये जो म्यूकस है वो क्या करता है, जो म्यूकस जो है वो म्यूकस सिक्रीट कर रहा है, तो वो क्या करता है, उस माइक्रोब्स को क्या करेगा, एंट्रिप्स कर लेगा, अपने अंदर दबा लेगा और उसको कहाँ भेज देगा, स्टमक में भेज देगा। वहाँ जाके वो जो एच सी एल है, जो एसिड है, वो उसको बैक्टीरिया को किल कर देगा, ठीक है। तो ये म्यूकस भी क्या कर रहा है, हमें बचा रहा है माइक्रोब्स से, का किसके द्वारा बचा रहा है, इंट्रेप्स करके उसको माइक्रोब्स को। सेकंड है, थर्ड है cilia. Cilia propel the micro organism outside, यानी कि जैसे हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में छोटे छोटे से minute hair like structure present होते हैं, इस तरीके से छोटे छोटे हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है। तो ये क्या करता है, सीलिया उसको क्या करता है, धकेलता है आगे की ओर, ठीक है, आउटसाइड यानी कि बाहर की ओर धकेलता है, वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वो बाहर की ओर चला जाता है और उससे बचाता है। तो ये हमारा एनाटॉमिकल और फिजिकल बैरियर, यानी कि चोर ने बाहर का दरवाजा पार कर लिया है। अब सेकेंड दरवाजा है हमारा फिजियोलॉजिकल बैरियर। फिजियोलॉजिकल बैरियर में आता है हमारा टेम्परेचर। टेम्परेचर यानी कि कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म को क्या होता है कि एक पर्टिकुलर टेम्परेचर की ज़रूरत होती है उनकी ग्रोथ के लिए, यानी कि जैसे कुछ बैक्टीरिया जो होते हैं 40 डिग्री सेल्सियस पे ग्रोथ करते हैं, कुछ 20 डिग्री सेल्सियस पे ग्रोथ करते हैं। अब हमारी बॉडी का टेम्परेचर है 37 डिग्री सेल्सियस, तो अब वो बैक्टीरिया गलती से हमारे अंदर आ तो गया, पर बेटा अब वो मर ही जाएगा, मर के ही बाहर जाएगा, ठीक है। तो अब क्या है, 37 डिग्री सेल्सियस पर वो अंदर आ गया है, अब उसको उसकी ग्रोथ के लिए 40 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर चाहिए और वो तो है नहीं, ठीक है। तो वो क्या होगा, वो बैक्टीरिया किल कर देगा। तो टेम्परेचर जो होता है वो भी एक हमारे फिजियोलॉजिकल बैरियर की तरह काम करता है, inhibit the growth of micro organism. उसके बाद में है सेकंड पीएच। पीएच यानी कि एसिडिक किल माइक्रो ऑर्गेनिज्म, यानी कि हमारे स्टमक में जो एचसीएल प्रेजेंट होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, जिसका काम क्या होता है, डाइजेशन का काम भी होता है, एब्जॉर्प्शन का काम भी होता है, उसी के साथ साथ हमारा immunity में भी इस एचसीएल का मेन रोल होता है, जो कि क्या काम करता है, इसके एसिड के कारण ये एसिड जो है इतना खतरनाक होता है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म को क्या कर देता है, किल कर देता है, ठीक है। तो ये हमारे दो बैरियर पार हो चुके हैं, एनाटॉमिकल फिजिकल बैरियर और फिजियोलॉजिकल बैरियर। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट बैरियर के बारे में। नेक्स्ट है हमारा सेल्यूलर बैरियर। सेल्यूलर बैरियर यानी कि सेल सेल किल करने का काम करेगी बैक्टीरिया को। अभी तक हमने देखा पीएच, टेम्परेचर सब देख लिया है। तो अब जो हमारी सेल है बॉडी के अंदर, जिसमें से डब्ल्यूबीसी, न्यूट्रोफिल, मैक्रोफेज और नेचुरल किलर सेल, जिसे हम एनके सेल कहते हैं, इनका मेन रोल होता है। अब डब्ल्यूबीसी जो है वो मेन पार्ट है किसका, immunity का, ठीक है। तो डब्ल्यूबीसी के टाइप्स होते हैं एग्रेन्युलोसाइट और ग्रेन्युलोसाइट, ठीक है, ए ग्रेन्युलोसाइट और ग्रेन्युलोसाइट। अब ए ग्रेन्यू जो ग्रेन्युलोसाइट है उसमें भी तीन पार्ट टाइप्स इसके होते हैं, इओसिनोफिल, बेसोफिल और न्यूट्रोफिल, ठीक है, जिसमें न्यूट्रोफिल का मेन रोल होता है Innate immunity में। उसके बाद ए ग्रेन्युलोसाइट जो है, ए ग्रेन्युलोसाइट में होता है मोनोसाइट और लिम्फोसाइट, ठीक है। जो मोनोसाइट जिसे हम मैक्रोफेज कहते हैं और लिम्फोसाइट जिसमें टी लिम्फोसाइट, बी लिम्फोसाइट, ये आपने सुना ही होगा, जिसमें Innate immunity और एक्वायर्ड immunity दोनों में इसका मेन रोल होता है। क्लियर है? आ, तो अब हम बात करते हैं, कहाँ बात करते हैं, डब्ल्यूबीसी और न्यूट्रोफिल की। तो जैसे ही हमारी बॉडी के अंदर, जैसे कि मैंने आपको बताया था पहले कि स्किन जो होती है वो लार्जेस्ट ऑर्गन होता है, ये सबसे पहले प्रिवेंट करता है क्योंकि बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म इन्वायरमेंट में घूमते रहते हैं। तो जब हमें चोट लग गई तो वो डायरेक्ट जो है वो हमारा माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो हमारी बॉडी के अंदर इंटर हो गया है, उसका ब्लड से डायरेक्ट इंटरेक्शन हुआ है। तो ये हमारी क्या है, ब्लड वेसल्स है जिसके अंदर वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वो इंटर हो चुका है, ठीक है। उसने स्किन का बैरियर पार कर लिया है, वो डायरेक्ट आ गया इसके अंदर, ब्लड के अंदर। अब ब्लड के अंदर ह्यूमन सेल भी है और वो बैक्टीरिया सेल भी है। तो अब जो हमारी न्यूट्रोफिल है, मैक्रोफेज है, ये immunity की जो सेल है वो कैसे पहचानेगी कि ये बैक्टीरिया की सेल है या फिर हमारे ह्यूमन की सेल है। तो क्या होता है कि ये जो बैक्टीरिया की सेल है इसके ऊपर एक स्पेसिफिक एंटीजन प्रेजेंट होता है, जैसे कि साल्मोनेला है तो साल्मोनेला के लिए इसका स्पेसिफिक एंटीजन इसके ऊपर प्रेजेंट होता है, या ऐसे प्रोटीन या कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट होते हैं जिससे कि हमारी सेल ये आइडेंटिफाई कर सकती है कि हाँ ये कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म बैक्टीरिया या वायरस उसका सेल है, ठीक है। उसके बाद ये ह्यूमन सेल है तो ह्यूमन सेल के ऊपर भी ऐसे स्पेसिफिक एंटीजन प्रेजेंट होते हैं, तो जिससे कि वो जो हमारी immunity वाली सेल है वो केवल माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है, कोई बैक्टीरिया वायरस जो है उसी को किल करता है, ना कि हमारी ह्यूमन सेल को, ठीक है। तो ये हमारी बॉडी के अंदर इंटर हो गया है। और फर्स्ट वन सबसे पहले कौन आएगा, न्यूट्रोफिल आएगा। चल आ जा बेटा, तू आ तो गया है अंदर, अब बाहर कैसे जाता है, मैं तेरे को अंदर ही किल कर दूंगा, ठीक है। तो ये क्या करेगा, ये न्यूट्रोफिल आ गई है और इसको क्या करेगी, ये इन्फ्लक्ड कर लेगी फर्स्ट। पर कभी-कभी क्या होता है कि ये बैक्टीरिया की ग्रोथ जो होती है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो ये न्यूट्रोफिल इसको किल नहीं कर पाती है। तो फिर क्या होता है, ये मैक्रोफेज यानी कि मोनोसाइट आती है और इस बैक्टीरिया को किल करती है। तो ये जो बैक्टीरिया की ग्रोथ हुई है, तो अब तक ये न्यूट्रोफिल जो है, न्यूट्रोफिल जो है हमारी ये, ये इसको एक एक बैक्टीरिया को इन्फ्लक्ट कर रही थी, अब ये मैक्रोफेज आ गई है तो ये क्या करेगी, ये मोर बैक्टीरिया को एक साथ इन्फ्लक्ट कर लेगी, क्लियर है। उसके बाद में जैसे नेचुरल किलर सेल्स है तो ये क्या करेगी, वायरस इन्फेक्टेड सेल जो है, जो ट्यूमर सेल है उनको किल करने का या फिर खाने का, इन्फ्लक्ट करने का काम करती है। उसके बाद में आता है साइटोकाइन। साइटोकाइन क्या है, virus infected cell secrete protein, यानी कि जब इन्फेक्शन हो जाता है, बैक्टीरिया हमारी बॉडी के अंदर इंटर कर जाता है, तो अगर सेल को उसने इन्फेक्ट कर दिया है तो जो हमारी इन्फेक्टेड सेल जो है, ह्यूमन की इन्फेक्टेड सेल जो है वो क्या करेगी, एक प्रोटीन रिलीज करेगी जिसे हम साइटोकाइन कहते हैं। उस प्रोटीन का नाम जैसे कि इंटरल्यूकिन हो गया या फिर इंटरफेरोन हो गया, तो ये एक प्रोटीन रिलीज करेगी जिससे कि ये उस जो हमारी बाकी की जो सेल है जो कि नॉन इन्फेक्टेड है उनको बोलेगी कि मैं तो इन्फेक्टेड हो चुकी हूँ, आप बच जाना, ठीक है। समझ में आ गया। ये क्या करेगी, इसको एक्टिवेट करेगी कि वो बोले इस सेल को बचाने के लिए क्या करेगी, एक प्रोटीन रिलीज करेगी जिसे हम कहते हैं साइटोकाइन और इंटरल्यूकिन या फिर इंटरफेरोन, ठीक है। ये साइटोकाइन जो है इसमें जो प्रोटीन का नाम है ये है इंटरल्यूकिन और इंटरफेरोन। साइटोकाइन तो ये एक बैरियर है, ठीक है, ये जो ब्रिज का काम करता है बीच में, इसके बीच में।
या इन्फेक्टेड सेल और नॉन इन्फेक्टेड सेल के बारे में। तो आई होप आपको Innate immunity जो है वो अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब हम बात करेंगे एक्वायर्ड immunity के बारे में। थैंक्स।